नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल MBSpeaks पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं सभी का खैर मकदम करती हूँ। दोस्तों, अपने घर को छोड़ना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन वो माहौल ही ऐसा था, उसे भी घर आंगन छोड़ना पड़ा। घर ही नहीं, वो गलियां, वो चौबारे जहाँ वो चहकती फिरती थी, सब कुछ छूट गया और साथ ही छूट गई सहेलियां, स्कूल, खिलौने, किताबें और भी न जाने क्या क्या। कुछ था तो वो थी एक आस, जिसे पकड़े पकड़े वो जिंदगी भर चलती चली गई। और वो दो पंक्तियाँ, पांच छोटी चिड़िया खाती थी अनार, उनमें से एक उड़ गई, बाकी रह गई चार। लेकिन एक दिन वो ठिठकी, उसने ठहर कर देखा तो लगा कि कोई उसे बुला रहा है। उसी दिन उसने अपने घर को देखने का जज्बा अपनी हथेलियों में जोर से दबाया और देखा कि अब बचपन के खोए हुए घर को देखने का वक्त आ गया है। उसने वीज़ा अप्लाई किया, लेकिन ये क्या, दिन, महीने, साल लग गए, वीज़ा ही नहीं मिला। उस दिन उसने Facebook पे एक पोस्ट शेयर की, पाकिस्तानी दोस्तों, मैं बड़े दुख के साथ ये पोस्ट कर रही हूँ। कई बार कोशिशें करने के बावजूद मुझे वीज़ा नहीं मिल रहा है। मुझे रावलपिंडी में अपना घर देखना है, जो मैंने 15 साल की उम्र में दो देशों के बंटवारे के दौरान छोड़ दिया था। पोस्ट को इंडिया पाकिस्तान हेरिटेज क्लब के साथ भी टैग कर दिया गया। इस पोस्ट को जब क्लब के एडमिन इमरान विलियम ने देखा तो रास्ते खुलते चले गए और वो पहुंच गई अटारी के रास्ते वाघा बॉर्डर पे, क्योंकि उसे वीज़ा मिल गया था 3 महीने के लिए। और बॉर्डर पे स्वागत करने के लिए इमरान विलियम की टीम मौजूद थी, वो खुद वहाँ मौजूद थे, उनकी बेगम वहाँ मौजूद थी। जानते हैं कौन है जिसने अपने सपने को सच किया, जिसने अपने सपने को मरने नहीं दिया? Reena Chibber वर्मा। जी हाँ दोस्तों, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती।
यूं तो 90 साल की उम्र में इंसान चलने फिरने की कोशिशें कम कर देता है और ज़्यादा से ज़्यादा आराम करने में बिताता है। ऐसा करना गलत भी नहीं है, क्योंकि इस उम्र में शरीर काफ़ी कमज़ोर हो जाता है। लेकिन कुछ लोग दुनिया में हमेशा अपवाद होते हैं और ऐसा ही अपवाद है 90 साल की महिला Reena Chibber वर्मा, जो भारत से पाकिस्तान केवल और केवल अपना पुश्तैनी मकान देखने के लिए रावलपिंडी पहुंच चुकी है। मैं आपको बताऊं कि अक्सर वो अपने घर के लिए सपना देखती थी कि वो कैसे वो वहाँ जाएं, कैसे पहुँचे। अक्सर वो उन गलियों का जिक्र करती थी फेसबुक पे फोटोज़ के द्वारा। अपने बचपन के फोटोज़ वो फेसबुक पे शेयर करती हैं, अपने रिलेटिव्स के फ़ोटो शेयर करती हैं, अपने पेरेंट्स के फ्रेंड सर्कल के लोगों के फ़ोटो शेयर करती हैं और फिर उसमें सवाल छोड़ती थी कि कोई इसे जानता है। साथ में वो ये भी लिखती थी कि पाकिस्तान से कोई इसे जानता है, रावलपिंडी से कोई इसे जानता है। और कई बार तो वो अपने घर के आसपास स्कूल होने का भी जिक्र करती थी। उनके घर के पास एक नाला है, उनके घर के पास एक नहर बहती है, उनके घर के पास फला दुकान है। ये सब सिग्नल वो देती रहती थी और बीच बीच में से कुछ लोग उनको बताते भी थे कि हाँ, ये नाला ठीक उनके घर के पास से बह रहा है, ये स्कूल उनके घर के पास ही है और ये गली भी उनके देखी हुई है, हमारे जानने वाले लोग उस गली में रहते हैं, फला फला। और ऐसे करते करते वो पूरे 75 साल के बाद पाकिस्तान में अपने घर की यादों को फिर से ताज़ा करने के लिए पहुंच चुकी है। उनके इस सपने को पूरा करने के लिए पाकिस्तान की विदेश राज्य मंत्री हिना रब्बानी खार ने भी उनकी बहुत मदद की है, क्योंकि जो पोस्ट उन्होंने फेसबुक पे शेयर की थी उसमें उन्होंने इन्हें भी टैग किया था। 90 साल की रीना विभाजन के समय पाकिस्तान छोड़ करके भारत आ गई थी, लेकिन रावलपिंडी में उनका पुश्तैनी मकान है, उसे देखने का सपना 75 साल के बाद पूरा हुआ है। पाकिस्तान ने भारतीय नागरिक रीना वर्मा को वीज़ा दिया है और वे अटारी सीमा के ज़रिए पाकिस्तान पहुंच चुकी है। वहाँ पे उनका बहुत गर्मजोशी से स्वागत किया गया इंडिया पाकिस्तान हेरिटेज क्लब के द्वारा, और उसके बाद वो उनको अपने घर ले जाते हैं, अपने स्टूडियो में ले जाते हैं और बहुत सारी बातें करते हैं जो वो पिछले 2 दिन से फेसबुक पे शेयर कर रही हैं।
Reena Chibber वर्मा का ये मानना है कि विभाजन से पहले हिंदू और मुसलमानों के बीच कोई ऐसा मुद्दा नहीं था जिससे तनाव हो। ये सब तो विभाजन के बाद हुआ है। हालांकि वो ये भी कहती हैं कि विभाजन गलत था, लेकिन जब ये हो गया है तो दोनों देशों को प्यार से रहना चाहिए। सभी के लिए वीज़ा की पाबंदियों में ढील देने की दिशा में काम किया जाना चाहिए। मैं आपको बता दूं कि रीना वर्मा 47 में जिस समय देश का बंटवारा हुआ था उस समय उनकी उम्र 15 साल की थी और वो 15 साल की उम्र में भारत आई थी। 90 साल की बुजुर्ग रीना ने पाकिस्तानी वीज़ा के लिए जब अप्लाई किया था तो उसे कई बार ठुकराया गया था। उसके बाद उन्होंने विदेश राज्य मंत्री हिना रब्बानी खार को Social Media पे टैग करते हुए पाकिस्तान जाने की इच्छा जताई थी और फाइनली उनकी वो इच्छा पूरी होती है जब उन्हें वीज़ा मिल जाता है। दोस्तों, ये जो मैंने आपको रीना जी की कहानी बताई है, मेरा मकसद ये है कि हम अक्सर नींद में सपने लेते हैं और हम अपने बचपन के घर को देखते हैं, वो प्लेग्राउंड देखते हैं, वो स्कूल देखते हैं, लेकिन जहाँ तक मैं समझती हूँ रीना जी ने अपने पुश्तैनी घर को देखने का जो सपना देखा था वो उन्होंने जागते हुए देखा था। उन्होंने काफ़ी मेहनत की इसके लिए, कई तरह के उन्होंने प्रयास किए, Social Media के ज़रिए उनको बेहतर रिस्पॉन्स मिला और उन्होंने वहाँ पहुँच करके जिन लोगों से वो मिल रही हैं उनके साथ बराबर वो वीडियोस अपने शेयर कर रही हैं, जिनका सार यही है कि यहाँ के लोग बहुत प्यारे हैं। तो दोस्तों, एक बात मैं बता दूं कि सभी जगहों पे लोग प्यारे होते हैं, चाहे वो भारतीय हों चाहे वो पाकिस्तान के हों, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बंटवारे जैसी चीज़ों को जन्म दे देते हैं। वो लगातार ऐसी कोशिशें करते रहते हैं, लगातार अपने जो है बुरे कामों के ज़रिए अपनी अपनी सरकारों को डिस्टर्ब करते रहते हैं, लेकिन इंसान बुरे नहीं होते हैं।
रीना जी ने जिन लोगों के साथ वहाँ मुलाकात की उन सब की वो तारीफ़ कर रही हैं। 3 महीने तक वो वहाँ रहेंगी, अपने दोस्तों से मिलेंगी, अपने स्कूल के दोस्तों से मिलेंगी। हालांकि वो ये कह रही हैं कि मुझे उन लोगों के बहुत ज़्यादा नाम वगैरह याद नहीं है, लेकिन उनके चेहरे का ग्लो देख के ये बात समझ में आती है कि वो वहाँ पर बहुत खुश है।
उनके पुश्तैनी घर में कोई और रह रहा है इस समय, इससे उन्हें कोई ऐतराज़ नहीं है, लेकिन एक बार उन्होंने अपने पुश्तैनी घर को देख लिया, इसके बाद जो उनके कलेजे में ठंडक पड़ी है वो उनके चेहरे पे देखी जा सकती है। तो दोस्तों, आपको ये कंटेंट कैसा लगा मुझे आप मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वैसे बंटवारे की जो कहानी है वो बहुत दिल दुखाती है। अगर हम मंटो को पढ़ें या हम कभी इस्मत चुगताई को पढ़ें या फिर हम कभी अमृता प्रीतम को पढ़ें, खुशवंत सिंह को पढ़ें, उन सब लोगों ने बंटवारे के दर्द को शब्द दिए हैं और उनको पढ़ना जैसे एक दूसरी दुनिया में चले जाने के बराबर होता है। आज लगभग उसी एज ग्रुप की Reena Chibber अपने पुश्तैनी घर के आसपास कहीं घूम रही हैं, तो उनकी खुशी को शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। उनके लिए शब्द भी कम पड़ जाएंगे जितनी जितनी खुश वो हैं अपने पुश्तैनी घर को देख करके। फिलहाल इतना ही दोस्तों, फिर मिलूंगी आपसे और फिर आपको 1, 2, 3 इससे भी ज़्यादा कहानियाँ आपको मैं Reena Chibber जी के बारे में बताऊंगी, आपके साथ शेयर करूंगी। तब तक आप मुझे इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।